तो हेलो फ्रेंज्स अब बात करने वाले की कैसे आप इसक चाहिए इस टाइप की आवाज खतम कर सकते हैं वह भी सबसे चीप वे में आइसे तो बेक मुझे से काफी पर गंदे हो जाते हैं उनके पर बेक प्रकाट का गिसा हुआ मेटीरियल होता है और मिट्टी एक लेयर बन जाती है जिससे कि ब्रिक वेट डिस्क के साथ कॉंटेक्ट महाने पर एक नुइस क्रेट करता है तो उसी को साफ करने के लिए हमें कोई अच्छी क्वालिटिकल डिग्रीजर लेना है आपको ध्यान रखना है कि आप कोई भी ओई है तो इसमें से काफी मट्टी और जो इसे वह भी निकल रही है तो अब आपको अपना पूरा दो-तिन मिट तक इसको अराम से अपना काम करने के लिए छोड़ देना है तो या आप चाहों तो इसमें बीच-बीच में स्प्रेय कर सकते हैं इससे फिर ड्राइन हो जाए अब आपको स्कोच बाइट लेना है उस पर डिग्री सर प्रेय कर देना है अपको ध्यान रखना है कि आप साफ स्क्रब पैड लें जिस पर ओविल ना हो उसके बाद आप पैड से डिस्क पर अची तरह से स्क्रब कर लें अ कि अब गारonda करें को ख स्क्रब लिपर होते ह हैं वह उनम पर कुछ पींटे भी होते हैं तो अगर आप स्कॉच बाइट्स स्ंपरदाश करेंगे तो बीचों केक्ष o तो इसको आपको ध्यान से करना है तो जैसा कि आप देख सकते हैं जब मैं इसको मैंने स्टार्टिंग में अपना स्कोच बैट जो था विल्कूल साफ लिया था खूब मैं इसको नृटोष मेंसे कितना मट्पी नि भी तो आपढ़ सकते हैं कि कितना धन्य व जाते हैं असथ लिस्क प्रोफ नषिए के जर साप इसको जुत द्यान करेंकर लेकि दिचान से कै熱 होती है रहा है कि आप दो हम से खाया होते है ऐ आप हम से चलान न कर दो अब आपको सिंपल सा डिस जो आपने लीगरी सासे क्लीन किया है विए को आपको सिंपल सा पानी से दो लेना है और आपका काम खतन हो लिया है यार अगर आपको इसी के साथ वीडियो पसंद आए तो प्लीज नीचे लाल बतन को दबा गया चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ऐसे सपोर्ट कलते रही है धन्यवाद